नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक बड़ी ही new style लजीज सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे मैं बिना प्याज, बिना लहसुन और बिना टमाटर के बना कर के तैयार करूँगी। और दोस्तों, देखने में ये सब्ज़ी जितनी टेम्पटिंग लग रही है, उतनी ही खाने में भी ये बेहद स्वादिष्ट बनकर तैयार हुई है। दोस्तों, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिएगा और बेल बटन के साथ कीजिएगा ताकि मेरी जो भी नई रेसिपी आए आप तक पहुँच सके। और जिन भाई बहनों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, उन्हें मेरे साथ जुड़े रहने के लिए तहे दिल से शुक्रिया। तो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel home made recipe by Sunita Singh पर। दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ turai और mangodi ki sabji। इसे बनाना आसान है, तो आइए चलिए देखते हैं इस स्वादिष्ट सब्जी को हम कैसे बनाकर तैयार करते हैं। इसे बनाने के लिए दोस्तों, ये मैंने लगभग 700 ग्राम turai ली है, इन्हें साफ धो करके लिया है। आपके घर में जितनी सब्जी की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से लीजिएगा। अब इन turai को मैं दोनों तरफ से ट्रिम कर लूँगी और पीलर से इस तरीके से इन्हें पील कर लूँगी। बड़ी turai पील होने में दिक्कत करती है तो इसे दो पीस में डिवाइड कर लीजिएगा, फिर इसे पील कीजिएगा, आसानी से पील हो जाती है। देखिएगा इस तरीके से। तो दोस्तों, इसी तरीके से मैंने सभी turai को पील कर लिया है। इसके बाद आप जिस साइज़ में भी इन्हें कट करना चाहें कट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में इसे कट कर लिया है। और ये दोस्तों, मैंने एक कटोरी mangodi ली है। ये मूंग की दाल की mangodi है। आप किसी भी mangodi के साथ आप इसे बना सकते हैं। Mangodi का साइज़ काफ़ी बड़ा है तो इसे मैं किचन के कपड़े पर डाल लूँगी और इस तरीके से किसी भी भारी चीज़ से इसे मैं छोटे टुकड़ों में कर लूँगी। तो मैं इसे इस तरीके से पीट पीट करके छोटा कर लिया है। आप चाहें तो बेलन से भी छोटा कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने इन्हें छोटा कर लिया है। कोई पीस बड़ा रह जाता है तो उसे हाथ से आप तोड़ लीजिएगा। तो इस तरीके से इसे छोटा करके मैंने कटोरी में भर लिया है। अब कुकर में मैंने लगभग 3 से 4 टेबल स्पून oil गरम कर लिया है। oil गरम होने पर 1 चम्मच जीरा और 2 चुटकी हींग डाल दूँगी। इसके बाद mangodi डाल दूँगी। और दोस्तों ध्यान रहे, फ्लेम एकदम लो रखनी है और उस पर लगातार चलाते हुए इसे गोल्डन होने तक हमें भूनना है। और ध्यान रहे, फ्लेम हमें तेज़ बिल्कुल भी नहीं करनी है। थोड़ी देर बाद देखिए दोस्तों, ये हल्की गुलाबी होने लगी है। अब इस दौरान मैं 2 तेज़ पत्ते और 2 साबुत लाल मिर्च डाल दूँगी और इन्हें मैं हल्का सा मिला लूँगी। इसके बाद 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दूँगी, उन्हें भी मैं मिला लूँगी। और हमारी mangodi अच्छी भुन चुकी है। अब मैं इसमें जो turai काट के रखी थी उन्हें डाल दूँगी और उन्हें भी अच्छी तरह से मिला लूँगी। अब इसके बाद स्वाद के अनुसार 1 छोटी चम्मच रेगुलर नमक, चौथाई चम्मच काला नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और सब्ज़ी को अच्छा कलर देने के लिए एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल करके इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। अब मैं दोस्तों गैस की फ्लेम मीडियम कर दूँगी और इसे लगातार चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट इन्हें रोस्ट करूँगी। ऐसा करने से हमारी तोरी थोड़ा सॉफ्ट हो जाएँगी, उसके अलावा मसाले भुन जाएँगे। तो देखिए दोस्तों, मुझे भूनते हुए लगभग एक से डेढ़ मिनट हो गया। हमारे मसाले से बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है। अब मैंने एक कटोरी mungodi ली है तो उसका तीन गुना यानी कि तीन कटोरी पानी डाल दूँगी। एक कटोरी mungodi के लिए तीन कटोरी पानी पर्याप्त रहता है। अब इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। कुकर की लिड लगा दूँगी। एक सीटी आने तक तेज़ फ्लेम पर, उसके बाद 10 से 12 मिनट धीमे फ्लेम पर पकने दूँगी। उसके बाद मैं प्रेशर उसी में बनी रहने दूँगी। देखिए दोस्तों, प्रेशर अपने आप निकल चुकी है। अब मैं आपको लिड खोल करके दिखाती हूँ। और देखिए दोस्तों, हमारी turai mungodi की sabji बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। कलर कितना अच्छा है, अभी गर्म है, ठंडी होने पर और अच्छी हो जाएगी। अब मैं चार से पाँच हरी मिर्च काट के डाल दूँगी और ये मैंने गमले में पुदीना लगाया हुआ है, उसकी कुछ पत्तियाँ धो करके डाल दूँगी और आधा चम्मच garam masala डाल दूँगी। सब्जी के टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए ये आधा नींबू का रस है, इसे डाल दूँगी और अच्छी तरह से मिला लूँगी। तो लीजिए दोस्तों, हमारी परफेक्ट turai mungodi की sabji बन करके तैयार है। तैयार सब्जी को सर्विंग बाउल में निकाल लूँगी। और देखिए दोस्तों, देखने में भी ये सब्जी कितनी टेम्पटिंग लग रही है। और दोस्तों, इसे गर्मा-गर्म रोटी के साथ खाइएगा, ये खाने में बेहद टेस्टी लगती है। तो लीजिए दोस्तों, हमारी new style turai mungodi की sabji बन करके तैयार है। आइए मैं इसे प्रेस करके दिखाती हूँ। देखिए दोस्तों, कितनी परफेक्ट बन करके तैयार हुई है। तो दोस्तों, मेरी बताई गई रेसिपी के अनुसार आप भी इस यूनिक सब्जी को बनाइएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी एक और टेम्पटिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, have a nice day.